नमस्कार मित्रों, cpk education में आप सभी का स्वागत है। मित्रों, आज मैं इस वीडियो में जानकारी लेके आया हूं कि REET भर्ती की फाइल पर चुनाव आयोग की अनुमति कब मिलेगी, REET भर्ती की विज्ञप्ति कब जारी होगी और इसका एग्जाम कब तक हो सकता है। पूरी जानकारी आपको इस वीडियो में मिलेगी। यदि आप हमारे इस यूट्यूब चैनल पर पहली बार विजिट कर रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना न भूलें। इस यूट्यूब चैनल पर REET भर्ती की हर खबर आपको सबसे पहले प्रदान की जाती है। अब हम बात करते हैं चुनाव आयोग से REET भर्ती की अनुमति कब मिलेगी। प्रदेश में अभी चुनाव हो रहे हैं, इसलिए आचार संहिता लगी हुई है। कुछ दिन पहले शिक्षा विभाग ने REET की फाइल मंजूरी के लिए चुनाव आयोग भेजी थी। उसके बाद चुनाव आयोग ने उस फाइल पर कुछ आपत्तियां दर्ज की और उसका जवाब शिक्षा विभाग को देने के लिए कहा था, लेकिन शिक्षा विभाग उसका जवाब नहीं दे पाया, इसलिए चुनाव आयोग ने उस फाइल की मंजूरी नहीं दी। उसके बाद मुख्यमंत्री के निर्देश के बाद फाइल वापस चुनाव आयोग भेजी गई। फाइल भेजे हुए चार दिन हो गए हैं। आयोग गहनता से उस फाइल की जांच कर रहा है। संभावना जताई जा रही है कि चुनाव आयोग इसी माह अनुमति दे देगा। उसके बाद REET भर्ती की विज्ञप्ति जारी होगी। विज्ञप्ति जारी होने के बाद एक सप्ताह में इसके फॉर्म शुरू हो जाएंगे, यानी आधी जनवरी तक इसके फॉर्म भरे जाएंगे। उसके बाद माध्यमिक शिक्षा बोर्ड एग्जाम करवाने की तैयारियां करेगा। मार्च अप्रैल में बोर्ड परीक्षा होने के कारण REET का आयोजन नहीं हो सकता। अधिकारियों की मीटिंग में तय हुआ है कि बोर्ड परीक्षा के बाद मई जून में REET परीक्षा का आयोजन है हो सकता है। अब जिन विद्यार्थियों का कोर्स कंप्लीट हो गया है वो ज़्यादा से ज़्यादा रिवीजन करे, मॉडल पेपर हल करे, टेस्ट दे, ताकि आपका सिलेक्शन सौ प्रतिशत हो सके। धन्यवाद।